Hello guys, welcome back to my channel. मैं आपका दोस्त रवि। आज मैं डिस्कस करूंगा आप लोगों के साथ ईवीएस की पैडागोगी। तो जो लोग नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल का नाम है learn with fun Ravi Gupta. मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक शेयर कर दूंगा ताकि ये कंप्लीट वीडियो होने के बाद मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूं, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी। एग्जाम से एक दिन एक एग्जाम से पहले आप उसको रिवाइज करके चले जाना, ठीक है। तो प्लीज़ जो लोग नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले मैं आज उठाऊंगा सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट, जो मतलब सबसे महत्वपूर्ण है, वहाँ से स्टार्ट करूँगा। जो मैंने पीडीएफ बनाई है तो, तो मैंने सीरीज से बनाई है, लेकिन जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो पहले डिस्कस करूँगा, मतलब जिससे क्वेश्चन हर साल एक नंबर का जरूर आता है, तो वो डिस्कस करते हैं। चलिए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। पहले मैं आपको लेकर चलता हूँ मेन टॉपिक पे। कहाँ गया, एक मिनट एक मिनट। ईवीएस की थीम के बारे में जानते हैं। हम्म, आ गया। ईवीएस के बारे में जानते हैं। एनसीएफ ने जो कुछ थीम दी है, एनसीएफ के अकॉर्डिंग, एनसीएफ 2005 में के अकॉर्डिंग ईवीएस ने क्या कहा है उसके बारे में जानते हैं। पहले ईवीएस में कुछ विषय हैं और कुछ थीम्स हैं, उनके हम जानते हैं। तो टोटल कितनी थीम है, विषय छः हैं। छः क्या है? फैमिली और फ्रेंड मतलब परिवार और दोस्त, खाना मतलब फूड, वाटर मतलब पानी, शेल्टर मतलब आश्रय या घर, ट्रैवल मतलब यात्रा, <coughs> things we make and do, हम करते हैं, हम करते हैं और करते हैं, जो हम करते हैं और बनाते हैं, मतलब ये तुम्हारा छठे पॉइंट में आएगा। तो आप याद कर लीजिए क्या क्या थीम है। छह थीम है। एक में परिवार और दोस्त आ जाएंगे, खाना, पानी, आश्रय, यात्रा, हम things we make and do, जो हम करते हैं और बनाते हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ की कुछ सब थीम है, मतलब इन थीम के अंदर भी कुछ थीमें आती है, उनको भी जानते हैं। अब परिवार और दोस्त मतलब फैमिली और फ्रेंड की कुछ थीम है, इसकी सब थीम है वो जानते हैं। परिवार, अगर हमारा परिवार है और हमारा दोस्त है तो हमारे संबंध भी बनेंगे, और अगर हमारे दोस्त है तो उनके साथ वर्क और प्ले, हम उनके साथ काम भी करेंगे और खेलेंगे भी। और हमारे घर में देखा जाए तो एक जानवर या कुत्ता है तो वो भी हमारा इस फैमिली और फ्रेंड का ही पार्ट होता है, ठीक है। तो कोई भी जानवर हमारे घर में पल, पला है तो वो फैमिली और फ्रेंड का एक पार्ट है, मतलब एक हिस्सा है। तो एक हिस्सा हुआ। और एक पौधे जो हमारे घर में लगे वो भी एक परिवार का हिस्सा होते हैं। तो फैमिली और फ्रेंड के अंदर क्या सब थीम होती है? चार सब थीम होती है, संबंध, काम और खेल, पशु और पौधे। तो फैमिली और फ्रेंड रिलेशनशिप, अगर हमारी दोस्ती, हमारा घर और दोस्ती है तो उसमें हमारी रिलेशनशिप मतलब संबंध भी होंगे हमारे लोगों से। वर्क प्ले, हम भैया सबके साथ खेलेंगे कूदेंगे भी। हमारे घर में जानवर पले हैं वो भी हमारे फैमिली फ्रेंड में आएंगे। और अगर पौधे लगे घर में, प्लांट लगे, वो भी हमारी फैमिली के अंतर्गत आएंगे।
ठीक है, ये तो पहली फैमिली और फ्रेंड के अंदर चार सब थीम है। अब आते हैं फ़ूड मतलब खाना। खाने के अंदर क्या होती है? पाँच आपकी टोटल सब थीम है। खाना, अगर खाना घर में बनना है तो क्या क्या काम होगा? एक तो टेस्टिंग, भैया हम खाना खाते हैं, टेस्टिंग हो गई, और चखना टेस्टिंग एक बात आ गई। डाइजेस्ट, भैया खाना खाए पेट में जाके डाइजेस्ट भी तो होगा। कुकिंग, घर में खाना बनता है, ठीक है। प्रिजर्विंग टेक्निक्स, अब कुछ चीज़ें होती है जैसे कुछ, जैसे कि मान लो एग्जांपल देते हैं, कोई कुछ सब्जियाँ होती है जिनका फ्रिज में अगर नहीं रखेंगे तो ख़राब जाएँगे, तो ये खाने संबंधित हो गई। फार्मर और हैंगर, किसान और भूख, किसान ही तो भैया सब्जी वब्जी लगाता है, किसान नहीं होगा तो हमको खाना नहीं मिलेगा। तो <coughs> जो खाना फूड की क्या सब थीम है, पाँच सब थीम है। टेस्टिंग मतलब चखना, डाइजेस्टिंग मतलब पचना, कुकिंग मतलब खाना पकाना, प्रिजर्विंग टेक्निक मतलब तकनीक का संरक्षण करना, फार्मर और हैंगर मतलब किसान और भूख। बाकी इन्हीं दो, इन्हीं, यही दो जो थीम है, फैमिली और फ्रेंड और ये आपकी फूड, इन्हीं के सब थीम है, बाकी के सब थीम नहीं है। तो आपको याद रखना है, फैमिली और फ्रेंड की चार सब थीम है और खाना की पाँच सब थीम है। वाटर, शेल्टर, ट्रैवल और things we make and do, इनकी कोई नहीं है। तो टोटल आपकी कितनी है? टोटल थीम तो वैसे आपकी देखिए अच्छे हैं, लेकिन जो फैमिली फ्रेंड के अंदर जो आती हैं <coughs> वो आपकी सिर्फ चार है और खाने के अंदर पाँच है, फूड के अंदर, ठीक। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने सबसे पहले आपसे डिस्कस किया। चलिए अब चलते हैं आपके पहले पहले पॉइंट से। अब ईवीएस की पैडागोगी जानते हैं क्या कहती है, किस किस चीज़ से संबंध बनाती है, किस किस से संबंध बना के इसको पढ़ना है। चलो स्टार्ट। बच्चे जानवर, चीज़ों आदि को वर्गीकृत करके वर्गीकरण कौशल सीखते हैं। जैसे कुछ जानवर हैं, जैसे मान लो कि कुत्ता, बिल्ली, भेड़, सुअर, चार प्रकार के जानवर हैं, तो वो क्लासीफाई मतलब वर्गीकृत, मतलब उनको समझ पाएँगे ये जानवर है, ये, ये इनकी अलग विशेषता है, इस जानवर की अलग विशेषता है, इसकी अलग विशेषता है, और वर्गीकरण अलग अलग समूह में उसको समझ पाएँगे। तो ये कौशल बच्चों के अंदर विकसित होगी जब बच्चे जानवर को देखेंगे। अगर कुत्ता देखेंगे तो पहचानते हैं कुत्ता है, कुत्ता यहाँ रहता है। कोई और जानवर देखेंगे तो उसकी विशेषता समझेंगे। तो बच्चों को ऑब्जर्व करके सिखाना है, ठीक है। बच्चों को अपने आसपास से जानकारी इकट्ठा करने के लिए प्रेरित करें करें क्योंकि वे अपने आसपास से बहुत कुछ सीखते हैं। अब बच्चों को कुछ ऐसा काम देंगे कि जैसे मान लो कि मैं टीचर हूँ, मैं बच्चों को बोलूँगा कि आज तुमको इस पर प्रोजेक्ट करके लाना है, और वो प्रोजेक्ट ऐसा है कि घर के अगल बगल की चीज़ें, कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको लिख के लाना है। तो बच्चा घर के बाहर जब निकलेगा वो चीज़ों को जमा करेगा या लेके आएगा, कहीं से पाएगा, तोड़ेगा या जमा करेगा, जो भी उसको साक्ष्य प्राप्त होंगे उसके बारे में उसको जानकारी प्राप्त होगी। ऐसा तो नहीं घर बैठे बैठे कोई चीज़ जान जाएगा। भैया कहने का मत, कहने का मतलब यह है, बच्चा जब से जब तक घर से बाहर नहीं निकलेगा तब तक चीज़ों को सीख नहीं पाएगा, समाज में नहीं आएगा तब तक कोई चीज़ सीख नहीं पाएगा। सीख मतलब घर में रहकर सीख सकता है, खाली किताबी कीड़ा बन सकता है, रट्टा कर सकता है, लेकिन जब समाज में आएगा तो चीज़ों को समझ भी सकता है।
बच्चों को प्रकृति का अवलोकन करने का अवसर दें, ना कि केवल कक्षा में। बच्चों को क्या करें, खाली कॉपी किताब से ना पढ़ाएँ, उनको कहें कि जाओ ग्राउंड में, मतलब गार्डन में जाओ, घूम के आओ, फील्ड में घूम के आओ, ताकि आप ऑब्जर्व करो, आप देखो, समझो। एक्ट यानी एक्टिव पार्टिसिपेशन, मतलब एक्टिव पार्टिसिपेशन मतलब मतलब सक्रिय, सक्रिय पार्टिसिपेशन, सक्रिय मतलब सक्रिय मतलब मिलजुल के काम कर सके सबके साथ। शिक्षक कक्षा को बाहरी दुनिया से जोड़े। आपका जैसे कि टीचर कुछ पढ़ा रहा है बच्चों को, तो उनको बाहर की दुनिया से जोड़े। बाहर की दुनिया से कैसे जोड़ना कि ऐसे कुछ एग्जाम्पल उठाए जो बच्चों के संदर्भ में वो एग्जाम्पल आते हों। तो कोई अगर कोई पाठ चल रहा है तो ऐसे पढ़ाए कि बच्चों के संदर्भ से जोड़ के पढ़ाए, ताकि बच्चा आसानी से समझ सके। उन्हें समूह में का, काम करने के लिए प्रोत्साहित करें, इससे उन्हें विविधता सीखने में मदद मिलेगी। अब बच्चों को क्या है, बच्चों को अकेले मतलब बच्चों को क्या है, अगर अकेले काम करने दोगे तो बच्चे की जितनी सोच है उतना ही सोच पाएगा। लेकिन जब उनको समूह में <coughs> सॉरी जब उन्हें समूह में बैठा के काम करने के लिए दोगे तो क्या होगा, ये बच्चा कुछ और बोलेगा, ये बच्चा कुछ और बोलेगा, सबके चार पाँच लोग की बात मिलेगी, तो वहाँ से उसको और भी चीज़ सीखने को मिलेंगी, मतलब कि हाँ ये ऐसे भी हो सकता है, यहाँ ऐसे भी हो सकता है। दूसरी बात, अलग अलग समूह के जो बच्चे होते हैं, जब अलग अलग घर से जो अलग अलग बैकग्राउंड से जो बच्चे आते हैं, किसी की हिंदी है, किसी पंजाबी है, किसी की इंग्लिश है, तो थोड़ी बहुत वो भाषा भी आपस में एक दूसरे की सीख लेते हैं। तभी कहते हैं कि समूह में काम करने की के लिए उनको प्रोत्साहित करें। आगे लिखा है, एक शिक्षक उन्हें कहानी पढ़ने के लिए प्रेरित कर सकता है। अगर उनको कहानी पढ़ने का मन है तो उनसे बोलो कि कहानी पढ़ें और उसको सबको समझा के पढ़ाएँ, ताकि क्रिएटिव माइंड आए, ये नहीं कि डाइवर्जेंट माइंड आए। आप सारी अब सारी आप लोग जानते हैं, ये इस पर काम करता है। कला और शिल्प जैसी गतिविधियों को बढ़ावा देकर उनकी रचनात्मक को बढ़ाएँ। कला कला या शिल्प जो कुछ कुछ कढ़ाई का डिजाइन हो गई या कला बनाने के लिए उसे बोलोगे, जिससे उनकी रचनात्मक, उनकी रचना, उनके अंदर क्रिएटिविटी आए, बच्चों के अंदर अपने दिमाग का इस्तेमाल कर सकें, ठीक है। तो कला और शिल्प जैसी गतिविधियों को बढ़ावा देकर उनकी रचनात्मक को बढ़ाएँ, मतलब क्रिएटिविटी, जो बच्चों के अंदर क्रिएटिव बातें हैं, जैसे छोटे बच्चे नहीं होते कि ऐसे बोलते हैं ऐसे, मतलब क्रिएटिव माइंड वाले जो अच्छा सोचते हैं और जिनकी सोच अच्छी होती है, तो उनको कला और शिल्प जैसी का काम देकर उनकी क्रिएटिविटी को बढ़ावा देना होता है। वर्क को इजी ड्रॉ कुछ दिया जा सकता है या खुद को देख सकते हैं। एक मिनट पानी पी लेता हूँ दोस्तों।
हाँ, उन्हें कभी-कभी न्यायाधीश बनने दें और पौधे, जानवर आदि को वर्गीकृत करने का अवसर दें। कभी-कभी क्या होता है बच्चों को बोले कि कभी कभी बच्चों को जैसे क्या नहीं बोलते, जैसे कि हम घर में पिताजी होते हैं तो हम लोग बोलते हैं तो पापा ही अपनी बात कहते हैं, लेकिन नहीं, कभी कभी बच्चों को भी मौका देना चाहिए बड़ों, कभी कभी अपने आप को बड़ा महसूस करने के लिए, ताकि वो पौधे, जानवर आदि को वर्गीकृत करने का अवसर दें और वो बच्चे ही समझ, बच्चे मतलब बच्चे पेड़ को, पेड़, जानवर या पौधों को देखें और उसको वर्गी वर्गीकृत क्लासीफाई कर पाएँ कि ये ऐसे है, ये ऐसे है, ये ऐसे है, बच्चे समझ सकें, ठीक है। अब वर्क को इजी ड्रॉ ड्रॉ कुछ दिया जा सकता है और खुद को देख सकते हैं। अब बच्चों को कुछ ऐसा काम दो जो बच्चे जैसे वो ड्रॉ करें, कुछ लिखे या बनाए, ताकि वो उसकी समझ अपने आप खुद बना सके, ठीक है। उन्हें कहानियों का पाठ करने, उन्हें उन्हें कहानियों का पाठ करने दें या अन्य चीज़ उन्हें याद करने के लिए मजबूर ना करें। और जो बच्चे कहानियाँ पढ़ रहे हैं या कुछ ऐसा काम कर रहे नहीं भाई तुमको यही करना है, तो कभी भी आपको ये नहीं करना है कि बच्चे को ये नहीं कहना, बच्चे से ज़बरदस्ती नहीं कहना है कि <coughs> बेटा तुमको यही काम करना है या घर से ये काम करके लाना है। नहीं, बच्चे का जो मन है या बच्चे के अंदर जो क्रिएटिविटी है, जो दिमाग में जो उसके अंदर बात चल रही है, वो अपनी बात कह सकता है। आप कभी उसको मजबूर नहीं करोगे बेटा आपको ये काम घर से करके लाना है, आप मजबूर नहीं करोगे। एनसीएफ ने कहा है कि आप कभी भी चाइल्ड बच्चे को मजबूर नहीं करेंगे किसी भी काम के लिए। समुदाय संसाधन, समुदाय संसाधन क्या है? एक डॉक्टर, एक किसान, उनके दादा दादी पौधे के बारे में चर्चा करें ताकि उन्हें अधिक जानने में मदद मिल सके। वास्तविक जीवन के उदाहरण, अब जैसे मान लो कि स्कूल में बच्चे पढ़ रहे हैं तो ऐसे उदाहरण बच्चों को दें जो उनके जीवन में जो वो लोग अपने सामने घटित होते देख रहे हों। जैसे कि उनके घर में कोई डॉक्टर है तो डॉक्टर के डॉक्टर से कहा मतलब समझ किसान के बारे में बताएँ, किसान कैसे फल उगा सब्जी उगाते हैं। दादा दादी पौधे के बारे में चर्चा करें, दादा घर में दादा दादी तो लोग बच्चों से हमेशा पेड़ पौधे के बारे में जानकारी दिया करें। तो इस प्रकार क्या होता है बच्चों का, बच्चों को मतलब वास्तविक मतलब जो रियल एग्जाम्पल जो उनकी आंखों के सामने चल रहे हैं वो ऐसे एग्जाम्पल दें जिससे बच्चे अच्छी तरह से और अपनी लाइफ से कनेक्ट करके वो चीज़ों को सीख पाएँ, ठीक। बच्चों को पेड़ के साथ दोस्ती करने के लिए प्रोत्साहित करें, मतलब कहें बच्चों से कहें कि आप दोस्त के साथ दोस्ती करें, इनसे पा, इन्हें पानी दें, उनकी देखभाल करें। अब अगर बच्चा पेड़ से दोस्ती करता है, जैसे अगर हम और आप दोस्त हैं तो हम आप आप कभी नहीं चाहेंगे कि यार हमारी दोस्ती टूटे, हम तो एक दूसरे की देखभाल करेंगे। इसी तरह इसी तरह अगर बच्चा पेड़ का दोस्त बन गया तो वो कभी नहीं चाहेगा कि पेड़ सूखे, वो पेड़ को पानी भी देगा और पेड़ की देखभाल भी करेगा।
ठीक। यह पर्यावरण के लिए उन, उनकी चिंता का विकसित करेगा। और कुछ ऐसी बातें भी बताओ कि जैसे वो थोड़ा मतलब कि ऐसे कुछ बताओ जैसे कि मान लो आज पॉल्यूशन बहुत हो रहा है तो पॉल्यूशन बहुत बढ़ रहा है तो <clears throat> लोगों को बीमारी हो रही है, तो ऐसी कुछ बातें करें जिससे थोड़ा सा बच्चे सोच सोचने में सो, उनकी सोच लगे कि अगर इससे क्या किया कि क्या किया जाता है या फैक्ट्रियाँ कम की जा सकती हैं, पानी का हमको इस्तेमाल कम करना चाहिए ताकि पानी ना बर्बाद हो। तो उसको रियल लाइफ एग्जाम्पल देना चाहिए, जो अभी सामने एग्जाम्पल चल रहे हैं बच्चों को कुछ ऐसे एग्जाम्पल दो जिससे बच्चे समझ सकें और चिंतन कर सकें, ठीक। शिक्षक को छात्र के क्षेत्रीय गीत पानी से संबंधित तुकबंदी को बढ़ावा देना चाहिए। अब जैसे मान लो कि कोई बच्चा है हिंदी पंजाबी बैकग्राउंड से है तो उसे पंजाबी गानों पंजाबी गाने से संबंधित या फिर पानी से संबंधित कुछ जो प्रॉब्लम चल रही है उस चीज़ को बताएँ और और अब बढ़ा बताएँ, अगर उसको कोई दिक्कत आ रही है तो उसको सुलझाएँ, ठीक है। तो कहने मतलब ये है भेदभाव जैसे मुद्दों की के लिए पते उन्हें संवेदनशील बनाएँ। भेदभाव क्या होता है, जहाँ पे लिंग रूढ़िबद्धता या लिंग पक्षपात होता है, जैसे कि मान लो कि लड़के साइकिल लड़के बाइक चला सकते हैं, लड़कियाँ घर में रोटी बना सकती है, ऐसी कभी नहीं बोलना है। लड़के भी रोटी बना सकते हैं और लड़कियाँ भी बाइक चला सकती है, लेकिन आज के टाइम तो सब बराबर है। लेकिन ये एनसीएफ ने जो कहा है वो बात मैं आपको बता रहा हूँ। तो ऐसे एग्जाम्पल तो रियल लाइफ में बच्चों के जिसमें कोई भी लिंग भेदभाव ना आए, ठीक है। उन्हें प्रश्न को दे, देखने और पूछने का अवसर दे। बच्चे को अगर अगर आप बच्चे एक टीचर बीइंग अ टीचर एक टीचर की तरह अगर आप क्लास में पढ़ा रहे हैं तो बच्चों को भी मौका दें बच्चे तुमसे क्वेश्चन पूछे और टीचर बच्चे के आंसर दे। यहाँ पे क्या है, बच्चा टीचर बन जाएगा और टीचर स्टूडेंट बन जाएगा। कुछ चीज़ों को स्पष्ट स्पष्ट करने के लिए विचार परामर्श किया जा सकता है। जैसे क्या होता है, कभी कभी कुछ डाउट होते हैं तो टीचर और स्टूडेंट या फिर अपने पीयर मतलब ग्रुप के साथ ऐसे ऐसी मतलब उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालें, आपस में बात करें, ठीक। उन्हें अस्थायी रूप से उपलब्ध संसाधन या सामग्रियों का उपयोग करने के लिए प्रोत्साहित करें। अब जैसे मान लो कि कुछ चीज़ बच्चे के पास है तो कहे कि बेटा इसका यूज़ करो, ये ऐसे रखी क्यों पड़ी है, इसका इस्तेमाल करो, रखे रखे खराब जाएगी, ठीक है। तो और उनको और जो क्लास में भी जो सामग्री है उसका भी उपयोग करके उनको समझाया जाए। ऐसी परिस्थितियाँ चुनें जिन्हें बच्चे बोझ समझ सकें और उनके संबंध स्थापित कर सकें ताकि वे खेल जैसे बेहतर प्रदर्शन कर सकें। अब कुछ ऐसी सिचुएशन, ऐसी परिस्थितियाँ चुनें जिनसे बच्चे समझ सकें। अब कुछ ऐसी घटना उनके सामने लाओ, वो घटना देख के बच्चे समझ सकें और संबंध स्थापित कर सकें। अब उस वो जो घटना हुई उससे वो जोड़ सके अपने आप को ताकि वो खेल जैसे बेहतर प्रदर्शन कर सके और कुछ और किसी अन्य फील्ड में वो अच्छा काम कर सकें, ठीक है।
जैसे मान लो सचिन तेंदुलकर है, क्रिकेट अच्छा खेलते हैं, तो ऐसे एग्जाम्पल दो ताकि जिस बच्चे के अंदर टैलेंट होगा क्रिकेट का वो ऑटोमेटिकली अभिप्रेरणा या मोटिवेट हो जाएगा उसकी तरफ। हम सभी में अलग अलग क्षमताएं होती है। अब भैया हम हैं, आप हो या अन्य चार लोग हैं, सब लोगों की अलग अलग सोच है, अलग अलग काम करने का विचार है, अलग अलग बोलने का तरीका है, तो सबकी क्षमताएं अलग होती हैं। किसी बच्चे के नब्बे परसेंट नंबर आए तो किसी के चालीस तो किसी के तीस, तो सबकी क्षमताएं अलग अलग हो गई। बच्चे के स्वयं के अनुभव से संबंधित चीज़ों को या मुद्दे पर प्रति संवेदनशील बनाएं। अगर बच्चा कोई चीज़ क्लास में लेके आ रहा है तो टीचर कभी नहीं टीचर को कभी नहीं कहना चाहिए बेटा ये गलत है। हो सकता है टीचर को बच्चे को उसे सीखना चाहिए। जो बच्चा अपनी, जो बच्चा घर से मातृभाषा या कुछ गुण घर से लेके आ रहा है तो बच्चे को उसका सम्मान करना चाहिए और उस संसाधन को टीचर को ऐसा रिसोर्स उसको पढ़ाने में यूज़ करना चाहिए। उन्हें खुद को अभिव्यक्त करने का अवसर दे। बच्चों को क्या है, बच्चे ऐसा नहीं कि बच्चे की अगर बच्चा कुछ कहना चाहता है तो उसको उसके लिए टाइम दो, बच्चे से बोलो कि हाँ बेटा आप खड़े हो जाओ, आप अपनी बात रख सकते हो सबके सामने। उन्हें उन्हें अर्गी अर्गिमिया, फिंगर प्रिंटिंग, कला, शिल्प आदि जैसी चीज़ों के लिए प्रोत्साहित करें। अगर जिस बच्चे की रुचि कला में है या डिजाइनिंग में है या चित्रकारी में या किसी अन्य शिल्प में, तो उसको प्रोत्साहित करें, हाँ बेटा आप अच्छा कर सकते हो। उसको डीमोटिवेट ना करें, उसको मोटिवेट करें, बेटा आप ऐसे कर सकते हो और बताओ, ताकि बच्चा आगे और बढ़ सके। बच्चों को परीक्षा की विशेषता में जानना चाहिए, भले ही उनके भले ही वे उनके नाम नहीं जानते हैं। अब जो कुछ पक्षी होते हैं, जैसे जैसे मान लो उनके सामने तोता है, छोटा बच्चा है, उसको नहीं पता कि ये तोता है, लेकिन उसकी विशेषता पता होना चाहिए कि तोते की लाल चोंच होती है, हरे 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 रंग का दिखता है। तो बच्चा, बच्चे को विशेषता जरूर पता होनी चाहिए, भले उस पक्षी का नाम पता हो या ना पता हो। दोस्तों जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए EVS की पेडोलॉजी पेडागोगी डिस्कस कर रहा हूँ, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। एक शिक्षक बारिश के अच्छे और बुरे प्रभाव पर चर्चा आयोजित करें। अब जैसे कि मान लो क्लास, जैसे बारिश होती है, ठीक है, तो बारिश कभी-कभी हमारे लिए अच्छी भी होती है, कभी-कभी हमारे नुकसानदायक भी होती है। तो इस बारे में क्लास में चर्चा करें अपने किससे, अपने बच्चों के साथ में। अगर बारिश ज़्यादा हो गई, ठीक है, तो कुछ फसल होती है जो बारिश में ज़्यादा बारिश के कारण ख़राब हो जाती हैं, या बाढ़ जाती है तो एरिया में पानी भर जाता है। अगर बारिश कम हो गई तो क्या फसल सूखने लग जाती हैं, ठीक है, तब भी दिक्कत आती है। तो इस पे भी चर्चा करें ताकि बच्चे अपने अपने मतलब अपने अपने कपन कमेंट्स या अपने भाव प्रकट कर सके और आपस में बात कर सके उस चर्चा पे, ठीक है।
खाना, बच्चे खाना पकाने जैसी चीज़ों के लिए अपने परिवार के सदस्य से सलाह लें। अब जैसे कि खाना बनना घर में बच्चे देखते हैं तो कम से कम बच्चों को भी जानना चाहिए कि खाना कैसे बनता है, क्या-क्या बनता है और मतलब क्या एक प्रोसेस है खाना बनाने के। जैसे बच्चों के अंदर भी ये जिज्ञासा, मतलब बच्चे भी समझ सके कि खाना कैसे बनाया जा सकता है, ठीक है। इस बात पर चर्चा की जा सकती है कि ईंधन हमारे पर्यावरण के लिए कैसे प्रभावित होता है। शिक्षक उसी पर समाचार रिपोर्ट का उपयोग करें। ईंधन जैसे ईंधन जैसे धुआं हुआ निकलता है फैक्ट्री का, तो वो हमारे लिए कैसे हानिकारक है, तो जो कि जो न्यूज़पेपर में जो कटिंग वगैरह आती है इसके बारे में ईंधन संबंधित, वो क्लास में लेके आए और बच्चों को समझाए और कुछ फोटो दिखाए, ठीक है। एक शिक्षक को बातचीत में बच्चों को अनुभव को शामिल करना चाहिए। जब शिक्षक अपनी बात कह रहा है, तो अगर कोई टीचर बच्चा सामने बैठा है वो कुछ कहना चाह रहा है, तो टीचर उसकी बातों को भी आप जो समझा रहा है उसमें शामिल करे, ताकि बच्चों को फील हो कि मेरे बैकग्राउंड को सम्मान दिया जा रहा है, ठीक है। बैकग्राउंड इन द जो मेरा कल्चर है उसको सम्मान दिया जा रहा है। उन्हें यथासंभव वास्तविक चीज़ों का उदाहरण दें। बच्चों को हमेशा वास्तविक चीज़ों का उदाहरण दो, या तो कुछ दिखा के उनको उदाहरण दो, या कुछ ऐसा घटित हुआ जो उन्होंने देखा उससे संबंधित उनको उदाहरण दो बच्चों को। एक कहानी को भूमिका नाटक को शामिल करके बेहतर ढंग से पढ़ाया जा सकता है। कोई कहानी है उसको नाटक के रूप में, जैसे कि बच्चों को क्लास में जो कहानियाँ होती है किताब में, उसको पढ़ के वो फिर चार बच्चों को ला के उसको रोल प्ले कराओ। रोल प्ले कराने से क्या होता है, बच्चे उसको बेहतर समझते हैं और बेहतर ढंग से करते हैं, रचनात्मक क्रिएटिव वे से करते हैं, ठीक है। उन्हें वे उन्हें वे अवसर दें जिसमें वे उन्हें सीख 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 कर सीख सके। कुछ ऐसे काम दे जो वो करके सीख सकें। ऐसा क्या होता है, कभी कभी तो क्लास में कुछ काम दिया, भैया जाओ उसको रट के लाना, ऐसा काम नहीं देना। ऐसा काम देना जो बच्चे इसमें रुचि लगे, मन लगा के काम करें। अगर वो मन लगा के काम करेंगे वो, वो हमेशा के लिए वो काम सीख जाएंगे, ठीक है। उन्हें एक दूसरे की मदद करने का अवसर दे। बच्चे हमेशा पीयर ट्यूटरिंग क्या होती है, group learning, collaborate collaborate learning होती है। तो बच्चों को हमेशा समूह में काम करने का अवसर दे, जिससे वो अलग अलग कल्चर को भी पहचान सके, अलग अलग कल्चर से आए बच्चों को भी बात करें, वार्तालाप करें, जैसे उनकी भाषा और उनके अलग अलग शब्द प्रयोग को भी इस्तेमाल कर सके। लिंग संबंधी मुद्दों पर चर्चा, जैसे कि प्रौद्योगिकरण, विभिन्न व्यवसाय के संबंध में लिंग विभेदन, ठीक है। अब मान लो कि एक स्कूल में टीचर है, ठीक है, तो लिंग लिंग संबंधी बात करोगे, ऐसा नहीं कि टीचर टीचर में मतलब जो मेल है, जो मेल मतलब जो पुरुष है वही पढ़ाने आ सकता है टीचर, और जो लड़की घर पे खाना बनाए, उस संबंध में बात करें कि नहीं, लड़कियां भी स्कूल में पढ़ाने आ, आ सकती हैं, ठीक है। भी मतलब टीचर के रूप में, शिक्षक के रूप में टीचर और और पुरुष दोनों आ सकते हैं। तो मतलब कहीं भी ऐसा ना हो कि लिंग का जब भेदभाव है उससे संबंधित उस मुद्दे पर बात करें। अगर कहीं ऐसा सेंटेंस यूज़ हो रहा है, जैसे मान लो चेयरमैन, चेयरमैन में मैन लग गया तो आदमी आ गया, वही चेयरमैन की जगह हमको क्या यूज़ करना चाहिए, चेयरपर्सन। चेयरपर्सन में मेल और फीमेल दोनों आती हैं। पहले होता था कैमरामैन, सॉरी, कैमरामैन होता था, कैमरामैन में मैन लग गया तो आदमी हो गया। तभी आप कहते हैं ऐसे शब्द का इस्तेमाल करो जिसमें लिंग भेदभाव ना हो, तो कैमरा पर्सन हो गया, चेयर पर्सन हो गया, ठीक। प्लीज़ मेरे चैनल पर जो नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। इस पीडीएफ का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा, प्लीज़ वहां से जाके आप इसको रीड कर सकते हो एग्जाम से पहले। उन्हें उनके बारे में जानने के लिए पक्षियों को पक्षियों का बारीकी से निरीक्षण करें। अब कोई जैसे कि बालक है, ठीक है, अगर वो उसको जानना चाहता है तो क्या करें, वो पक्षियों का बड़ा बारीकी नज़र से देखें तब वो समझ पाएंगे इसके पखन होते हैं, इसके पैर होते हैं, इसकी आंखें होती हैं, इसकी चोंच होती है। तो उनको ऑब्जर्व करने दें बच्चों को। बच्चे पानी इकट्ठा करने करने के स्थानीय तरीके पर अपने अनुभव साझा करें। अब जैसे कि बारिश होती है, अब क्लासरूम में जब जैसे कि क्लासरूम में बच्चे बैठे हैं, अब कभी बारिश हो रही है, टीचर ने बोला था बेटा जब बारिश हुई तो पानी पानी जो बारिश का पानी गिरा था उसका कुछ उपयोग किया है, सदुपयोग, तो बच्चे बताएंगे सर मैंने पानी ऐसे इकट्ठा किया या मैंने टैंक में इकट्ठा किया, तो उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो डाइवर्स लर्निंग होगी बच्चों के अंदर, क्रिएटिविटी आएगी बच्चों के अंदर, मतलब ठीक है। चीज़ें हमें पर्यावरण से अनुसेट कर और ऐसी चीज़ें ऐसी चीज़ें बताएं जो पर्यावरण से ही आती हों, ठीक है, और पर्यावरण से संबंधित हों। बच्चों को मानचित्र पर किसी स्थान का पता लगाने के लिए प्रोत्साहित करके इससे स्थान, दिशा और दूरी के बारे में उनका साझा करें। जैसे कि मान लो कि कोई बच्चा है, रहने वाला है लखनऊ का, ठीक है, और वो दिल्ली जाना चाहता है, दिल्ली के बारे में जाना चाहता है, तो उसके सामने मैप लेके आओ, इंडिया का मैप लेके आओ, इंडिया के मैप के द्वारा इसको समझाओ कि तुम्हारा लखनऊ यहाँ है, इस दिशा में जाओगे, कितनी दूरी है, तो मैप के द्वारा बच्चा अच्छी तरह से समझ सकता है। तो उसको बोलते हैं मानचित्र मैप को, ठीक है, जिससे बच्चों की समझ और अच्छी, वही कहने मतलब छोटे बच्चों को दिखा के दिखा के मतलब दिखा के समझाओगे तो जल्दी समझते हैं, ठीक। बच्चों को अपने बड़े बच्चों को अपने बड़े से जानवर और कीड़ों के बारे में पूछने के लिए प्रोत्साहित करें। अब जैसे बच्चे को जैसे कुत्ता देख लिया या कोई कीड़ा मकोड़ा घर में देख लिया तो वो बड़ों से पूछें, बड़ों से पूछेंगे तो बड़े लोग उनको बताएंगे, जिससे बच्चों की नॉलेज और उनका नॉलेज का ज्ञान होगा बच्चों को। पर्यावरण में बदलाव के कारण पक्षियों की घटित संख्या के बारे में बच्चों से चर्चा करें। अब जैसे कि गिद्ध है, गिद्ध आजकल बहुत कम हो रहे हैं, कुछ जानवर भी कम हो रहे हैं, और इस, इसके बारे में बच्चों से चर्चा करो। जैसे इस बारे में अगर आप चर्चा करो, जैसे गिद्ध है, एक डेक्नोफ्लाइन नाम की एक वो दवा होती है, मतलब पेन किलर होता है, उसमें यूज़ होती है। तो क्या था कि अगर डेक्नोफ्लाइन घर में यूज़ हुई है, थोड़ी बच गई और हमने फेंक दिया, अगर गिद्ध ने उसको खा लिया तो क्या होता है, गिद्ध अंधे हो जाते थे। इसी कारण और कुछ और भी कारण हो सकते हैं जिसके कारण पक्षी कम हो रहे हैं। तो इस पर चर्चा करेंगे तो बच्चों की दिमाग की जो बुद्धि विकास है वो बढ़ेगा और डाइवर्स लर्निंग और डाइवर्जेंट लर्निंग आएगी बच्चों के अंदर।
बहस बच्चों को किसी भी मुद्दे को विभिन्न कोणों से देखने में मदद करती है। जब बच्चे आपस में बहस बहस करते हैं या डिबेट करते हैं, तब उनका दिमाग और सक्रिय होता है और आपस में और भी विचार अपने खुल के कह पाते हैं। शिक्षक उन्हें शब्द बहस का अर्थ भी समझाएँ। शब्द बहस का अर्थ मतलब क्या होता है? वार्तालाप जो बहस करते हैं, डिबेट करते हैं, वो भी बताएँ। फिर मतलब कि दोनों की बहस हो जाने के बाद शिक्षक ऑब्जर्व कर रहा होगा, देख रहा होगा कौन सही बोला, कौन गलत बोला। बाद में टीचर बताएगा कि बेटा क्या सही है और क्या गलत है। शिक्षक हमारे समाज, जीवन आदि में विभिन्न लोगों को, लोगों की भूमिका की व्याख्या कर सकता है। जो शिक्षक है हमारे समाज, जो मतलब पर्यावरण, समाज, पर्यावरण या फिर सोशल जीवन मतलब या जीवन यापन के बारे में विभिन्न जो भूमिकाएँ हैं लोगों की, उसके बारे में बच्चों को समझाएँगे, व्याख्या देखें कि जीवन कैसे है, जीवन कैसे चलता है, ठीक है, इन सब के संबंध में क्या भूमिका है लोगों के जीवन के अंदर, क्या उनका योगदान है लोगों का, कैसे क्या उनकी दिनचर्या है, कैसे नौकरी करते हैं, कैसे क्या करते हैं, सब कुछ समझाए बच्चों को। दोस्तों मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, अपने अपने दोस्तों को भी शेयर करें और हो सके तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। एक रेलवे टाइम टेबल को कक्षा में लाया जा सकता है। टाइम टेबल पढ़ाने के तरीके सिखाने में बच्चों की मदद करें। आप गूगल गणित आदि सिखाने के लिए दिलचस्प गतिविधियों का तैयार करने के लिए समय सारणी का उपयोग कर सकते हैं। अगर बच्चों को जैसे 24 फोर आवर चौबीस घंटे का फॉर्मेट सिखाना है तो क्या रेलवे का टाइम टेबल क्लास में लेके आए, दिखाएँ बेटा क्या बोलते हैं, बारह बजने के बाद क्या बजता है दिन में, जब बारह बजने के बाद एक बजता है तो तेरह होता है, दो बजता है तो चौदह होता है, ये समझाएँगे, ठीक है। टाइम टेबल टाइम टेबल पढ़ाने के तरीके से बच्चों की मदद करें। एक टाइम टेबल बना लें कि बेटा सुबह आपको ये, सुबह ये करना है, फिर दोपहर में ये करना है, फिर इतने बजे ये करना है, तो टाइम टेबल बना दें। इस तरीके से आप बच्चे को पढ़ने में मदद करें। आप गोल गणित आज सिखाने के लिए दिलचस्प गतिविधियों का तैयार करने के साथ साथ आप बच्चों को भूगोल पढ़ाना है और गणित सिखाना है, तो कुछ ऐसे तरीके अपनाएँ जिससे बच्चे अच्छी तरह से भूगोल और गणित को समझ सकें। खेलों के माध्यम से एक शिक्षक बच्चों को ध्यान इस बात पर ला सकता है कि हम अपने जीवन के लिए नियम बनाते हैं। एक अगर खेलों का अगर खेल रहे हैं और कोई एक शिक्षक है, मतलब पीटी, हमारे पीटी वाले टीचर, वो बच्चों को बच्चों को इस तरह खिला, बच्चों को इस तरह खेल खेल का, खेल के, खेल का महत्व दें कि बच्चे अपने जीवन जीवन के, जीवन जीवन के नियमों को समझ सकें। जिस तरह हम खेल के लिए करते हैं ताकि चीज़ों को उचित तरीके से किया जा सकता है। भैया हम जैसे खेल खेलते हैं, अपना मन लगा के खेलते हैं, तो इसी तरह हम अपने जीवन जो यापन करें तो उस तरीके से करें ताकि हमारा जीवन यापन बहुत अच्छी तरीके से चल सके। लिंग, जाति, वर्ग के आधार पर खेलों में भेदभाव के बारे में चर्चा की जा सकती है। लिंग लिंग मतलब मेल और फीमेल, भैया लड़कियाँ ये खेल नहीं खेल सकती, लड़के ये नहीं खेल सकते, जात कोई ऊंची नीच जात है या छोटी जात है, भैया तुम हमारे समूह में मत आओ, हम तुम छोटी जात वाले हो, छुआछूत वाली, या वर्ग, वर्गीकरण, वर्गीकरण मतलब क्लासिफिकेशन या कैटेगरी क्लासिफिकेशन, नहीं भैया ये तुम ही खेल सकते हो, तुम ही खेल सकते हैं, इन, इन पे कभी भेदभाव ना करें, ठीक है, सबको एक, एक समान मान के चलें, एनसीएफ ने कहा है।
बच्चों को फूलों का बारीकी से निरीक्षण करने के लिए प्रोत्साहित करें। अब जो स्कूल जो स्कूल में जो फूल वूल लगे हैं, पेड़ पौधे लगे हैं, तो बच्चों से कहो जाओ और देखो और समझो कि ये फूल की पत्तियाँ कौन से रंग की हैं, उनके रूट कैसी है, कलर क्या है और कौन सी इस पर तितली बैठती, कौन से जानवर बैठते हैं, वो सब देखो। बच्चों को आसानी से देखने योग्य विशेष विशेषताओं को आधार पर फूलों के समूह में मदद की जानी चाहिए, जैसे पंखुड़ियों के रंग, चाहे गुच्छे हों या नहीं हो। देखो ये तो बात मैंने कह दी, अब समझ जाइए आगे। पास के एक निर्माण स्थल पर एक यात्रा का आयोजन किया जा सकता है ताकि बच्चे वहां काम करने वाले लोगों के साथ बातचीत कर सकें। ऐसी जगह के ऐसी जगह के लोगों को भी कक्षा में उनके काम और उपकरण के बारे में चर्चा करने के लिए आमंत्रित किया। अब क्या है क्लास में क्लास में क्या होता है तो टीचर क्या करे, टीचर का काम हो, हो, ऐसा होना चाहिए अगर बगल में कोई दूर थोड़ा बगल या दूर में कोई फैक्ट्री है वहाँ काम चला तो बच्चों को वहाँ पे लेके जाए और जो वहाँ वर्कर है उनसे बच्चों को बात करने दें, क्योंकि बच्चे छोटे होते हैं, चार प्रकार के क्वेश्चन पूछेंगे बच्चों उनसे वर्कर से, तो वर्कर उनको ऐसे बताएंगे ऐसे समझाएंगे तो उनके बच्चों की समझ अच्छी होगी, ठीक है। और हो सके तो अगर किसी के दादा हैं, नाना है, चाचा है या फैक्ट्री में काम करते हैं किसी या डॉक्टर है तो उनको क्लास में बुला के उस पर चर्चा कराएं और बच्चों के वास्तविक जीवन से जोड़ के बात करें। कक्षा में पर्यावरण परिवार स्थान में परिवर्तन का चर्चा किया जा सकता है। कक्षा है उसमें पर्यावरण मतलब कि इन्वायरमेंट के संबंधित बातें करें, परिवार से संबंधित बातें करें और स्थान अलग अलग स्थान के बारे में बच्चों से बात करें। बच्चों के एक बच्चों को एक स्थान बच्चों के बच्चों को एक साथ खाने के लिए कार्यक्रम आयोजित किया जाता है। अगर जब जैसे कि मान लो कि क्या करें बच्चों के लिए खाना, जब खाना मतलब खाने का इंतजाम किया तो एक साथ करो तो बच्चे सब एक साथ बैठ के खाना खाएंगे तो आराम से मिलजुल के खाएंगे। प्लस यहाँ पे क्या है बच्चे सभी कल्चर को पहचान सकेंगे क्योंकि किसी कल्चर में खाना खाने से हाथ जोड़ते हैं, किसी कल्चर में पानी पानी छिटकते हैं, किसी कल्चर में जो भी करते हैं बच्चे सब समाज में देख सकते हैं कि अलग अलग कल्चर में लोग कैसे कैसे रहते हैं, खाना खाते हैं, ठीक है। बच्चों का परिवार में झगड़ा आज जैसे मुद्दों के समाधान के बारे में सोचने दें, विचार द्वारा शिक्षक को समझ चार्ट और पोस्टर लगाने की तैयार करें। अब जैसे मान लो कि घर में किसी किसी घर में कलह या लड़ाई होती है तो क्या होता है उससे संबंधित टीचर बच्चे क्या बच्चे या टीचर जो भी हैं बच्चों द्वारा बच्चों द्वारा शिक्षक के समर्थ बच्चे क्या करें शिक्षक से मिल के मतलब टीचर क्या है टीचर बच्चों की हेल्प करे और बच्चे वो चार्ट बनाएं जिससे वो दर्शाए कि घर में लड़ाई नहीं करनी चाहिए, ऐसे ऐसे पोस्टर दीवार मतलब क्लास में लगाना चाहिए। टेबल का उपयोग टे, टेबल्स का उपयोग घुलनशील अघुलन चीज घुलनशील आदि चीज़ों का वर्किंग करने के लिए एक टेबल बनाएं जिसमें सॉल्युबल और इनसॉल्युबल चीज़ों को लिखें ताकि बच्चे साफ और वो टेबल क्लास में चिपका दें तो बच्चों को पता लग जाएगा ये चीज़ पानी में घुल सकती है, ये चीज़ पानी में नहीं घुल सकती, ठीक है।
इससे बच्चों की समझ विकसित होगी अच्छी। बच्चों को अपने दोस्तों द्वारा बच्चों को अपने दोस्तों द्वारा बोली जाने वाली भाषा को सीखने के लिए प्रोत्साहित करें। बच्चों को अपने दोस्तों द्वारा बोली जाने वाली भाषा को प्रोत्साहित करें। अब जैसे कोई बच्चा पंजाबी बोला, दूसरा हिंदी बोला, जो पंजाबी बोला है तो बच्चा बोलेगा हाँ अरे बढ़िया बोल रहे हो, और उसको समझ, और जो जो उसका पंजाबी दोस्त है उसको समझाए भी। इससे उन्हें अन्य भाषा की सराहना और सम्मान करने में मदद मिलती है, जैसे वह अन्य भाषा को मतलब कि रिस्पेक्ट देते हैं बच्चे, ठीक है। बच्चों को अपने बच्चों को अपने बड़े और पड़ोसियों से पुराने समय की बारे में बात करने के लिए प्रोत्साहित करें। जो बच्चे हैं अपने अपने मम्मी पापा या आस पड़ोसियों से पुराने समय की बात करें, जिससे उनके हिस्ट्री और इतिहास का का भी ज्ञान मिल सके। इससे उन्हें इतिहास के बारे में अपनी समझ विकसित करने में मदद मिलेगी, ठीक है। ये बात मैं कर चुका हूँ। बच्चों से इतिहास के विभिन्न स्रोतों जैसे नक्शे, चित्र, खुदाई हुई चीज़ें, किताबें, रिकॉर्ड, बही खाता के बारे में बात करें। बच्चों से क्या डिस्कस करना चाहिए इतिहास के बारे में कि हमारा इतिहास ऐसा था, पिछले ज़माने में राजा महाराजा हुआ करते थे और ये हड़प्पा कालीन सभ्यता प्राप्त हुई थी। तो ये तब से बच्चों की जो हिस्ट्री है, इतिहास, उनका थोड़ा इतिहास के बारे में बच्चे जान जाएँगे। नक्शा मतलब उनसे मैप के बारे में बात करें, ज्योग्राफी के बारे में बात करें, चित्र चित्र मतलब चित्र दिखा के बताएँ। खुदाई की चीज़, अब खुदाई जहाँ जहाँ होती है वहाँ पे कहीं सो कहीं सोना पाया जाता है, कहीं क्या पाया जाता है, उस चीज़ संबंधित बात करें। किताबें, रिकॉर्ड और बही खाता, बही खाता क्या होता है, बही खाता और रिकॉर्ड जो तुम बनाते हो अपनी कॉपी में लिखते हो डेली का, ये गया वो गया, उसके संबंधित बच्चों को बताएँ तो बच्चे अलग अलग चीज़ को समझ पाएँगे। कक्षा में सुरक्षा नियम पर चर्चा करें। कक्षा में अगर एक बालक कक्षा में आता है, अगर कोई दिक्कत हुई तो चोट लग सकती है, ये लग सकती है, उससे संबंधित बच्चों से बात करें कि हमें क्या करना चाहिए जिससे बच्चों को चोट नहीं लगे। तो ऐसे सारे सेफ्टी रूल्स रखें। अगर किसी बच्चे चोट लगती है तो स्कूल में हमेशा एक फर्स्ट एड बॉक्स होना चाहिए ताकि उसकी पट्टी और दवा तुरंत हो सके एक बच्चे की। स्वयं को काम करने से के संभावित विकल्प के बारे में चर्चा करें। अब कुछ काम ऐसे होते हैं जो नहीं, कुछ काम क्या बच्चों को, कुछ टीचर को ऐसा, टीचर को ऐसा करना चाहिए, कुछ काम बच्चों को खुद देना चाहिए, बच्चे खुद करके सीखें, ठीक है। सड़क पर वाहन की संख्या को कम करने के संभावित विकल्पों के बारे में चर्चा करें और उनसे संबंधित विभिन्न समाचार रिपोर्टों का उपयोग करें। अब जैसे मान लो कि जब आप रोड पे जाते हो बहुत आपको ट्रैफिक मिलता है, तो बच्चों को, बच्चों के साथ टीचर ऐसी बातें करें ताकि बच्चे अपना कुछ अपना अलग अलग विचार दे सकते हैं, दे सकें, ताकि बच्चे के अंदर से जो क्रिएटिविटी है, जो दिमाग के अंदर क्रिएटिविटी होती है तो वो निकल के बाहर आ सकते हैं। बच्चे बताएँ कि सर ये कर, ये करना चाहिए जिससे पॉल्यूशन कम हो जाए, ये करना चाहिए जिससे जो एक पॉल्यूशन और प्लस ये ट्रैफिक जाम होता है, ट्रैफिक जाम कम हो जाएगा। तो बच्चे अपने अपना दिमाग लगाएं और टीचर भी उनको समझाएगा बेटा। जैसे कि अभी दिल्ली में अरविंद केजरीवाल ने ऑड इवन का लगाया था कि इस दिन ऑड वाली गाड़ियाँ चलेंगी, एक दिन इवन वाली चलेंगी, ठीक है। तो इस, इस पे बात करें। और ये जो समाचार पत्र का रिपोर्ट है, जैसे कि केजरीवाल जी का हुआ था, तो ये भी इसमें सम्मिलित करें, एग्जाम्पल देकर समझाएं दिल्ली में कैसे कंट्रोल किया था पॉल्यूशन पे गाड़ी का।
बच्चों को उनके जीवन से अन्य उदाहरण के लिए प्रतिशत शब्द के उपयोग से संबंधित करने के लिए प्रोत्साहित किया, जैसे खेल कितने खेल जीतने की संभावना, कितने विषय में अंक, छूट या बिक्री। अब ये जो बात आ गई, ये गणित के संदर्भ में आ गई है, क्योंकि कक्षा एक और दो में ये आपको नहीं पढ़ाई जाती, मतलब कक्षा एक और दो में मैथ वैथ नहीं पढ़ाई जाती, ये आपको जोड़ के बताई जाती है। तो जैसे मान लो कि <clears throat> स्कूल में मैच चल रहा है और तो कित पूछो कितने परसेंट बेटा ये वाली टीम जीतेगी या तो बच्चे कहेंगे सर ये फिफ्टी ये फोर्टी परसेंट पक्का, ये टेन परसेंट हंड्रेड परसेंट ये वाली टीम जीतेगी, सौ गुना सौ परसेंट ये वाली टीम जीतेगी, ठीक है। तो यहाँ पे परसेंट का प्रतिशत का यूज़ हो रहा है, परसेंटेज का, ठीक है। और कितने अंक, विषय में कितने अंक मिले आपको, कितने नंबर मिले। और अगर आपने ये पेन खरीदा है, दुकानदार ने कहा आपके दो रुपये छूट छोड़ दिए, पाँच दस रुपये का था दो रुपये छोड़ दिए या आठ रुपये का पेन पड़ा, तो कितने परसेंट आपको छूट मिली, ठीक है। तो यहाँ पे प्रतिशत के बारे में बच्चों बताओगे, ठीक है। अखबार की रिपोर्ट का उपयोग छात्रों को शब्द तापमान को समझने के लिए उपयोग जाता है। जो अखबार में जो रिपोर्ट निकलती है उसमें कुछ ऐसे शब्द लिखे होते हैं जिससे हम हम नॉर्मल तो समझ नहीं पाते, लेकिन जो पेपर में जो आर्टिकल आता है उसको पढ़ के बच्चों को समझाएँगे तो बच्चे अच्छी तरह समझ पाएँगे और नए नए शब्द भी सीख जाएँगे। भूकंप और उसके प्रभाव पर एक चर्चा आयोजित की जाती है। अब चर्चा की जा सकती है, जैसे भूकंप वगैरह आता है तो क्लास में टीचर बच्चों से बात करेगा, अगर भूकंप आता है तो आप लोग क्या करते हो, तो बच्चे बताएँगे सर हम घर से बाहर चले जाते हैं, मैदान में चले जाते हैं, या फिर हम क्या करते हैं कोई टेबल पकड़ लेते हैं उसके नीचे बैठे रहते हैं जब तक धरती हिलती रहती है। तो यहाँ क्या है, बच्चों से चर्चा करो तो बच्चे अपने अपने विचार प्रकट करते हैं। गाइस जो लोग नए हैं मेरे चैनल पर, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। संवेद संवेदनशीलता का विकसित करने के लिए अस्पष्ट अस्पष्टता, दोस्तों मैं थोड़े हिंदी में थोड़ा रीडिंग में वीक है, actually I am English medium student. संवेदनशीलता को विकसित करने के लिए स्पष्टता से संबंधित मुद्दों पर समाचार आइटम का उपयोग अच्छा मिला है। अब कोई आर्टिकल ऐसा आया है जो कि समाचार में आया तो उस आर्टिकल को या कोई ऐसी न्यूज़ उसको उसकी कटिंग क्लास में लेके आए और बच्चों को समझाए उस उसके संबंध में, ठीक है। बच्चों को खेलों के बारे में अपने अनुभव साझा करने का अवसर दें। अब बच्चे जो गेम खेल रहे हैं तो टीचर को ये कि तो टीचर को क्या है, टीचर टीचर को चाहिए कि बच्चा जो कहना चाहता है उसको उसकी बात को रखने का मौका दें। लड़के और लड़कियों के लिए समाज समान खेल जैसे मुद्दों पर चर्चा करें। ऐसे खेल ज़्यादा खिलाएँ जिसमें लड़के और लड़कियां दोनों मिलकर साथ में खेल सक खेल सकें, ठीक है। जैसे बैडमिंटन हुआ, लड़के और लड़कियां दोनों खेलते हैं, ठीक है। खेलों के द्वारा टीम वर्क को बढ़ावा दिया जा सकता है। जब खेल हो रहा है तो उसमें टीम वर्क होता है, मतलब एक टीम बनती है, तो उसके द्वारा और अच्छा बच्चे सीख सकते हैं टीम वर्क के द्वारा। एक शिक्षक उन्हें एक चीज़ के एक शिक्षक उन्हें एक चीज़ के दोनों पहलू को दिखा सकता है, जैसे कि बांध एक बहस भी आयोजित की सकती है।
जैसे मान लो कोई मुद्दा है, कोई बात है, ठीक है, तो अब एग्जाम्पल देते हैं, जैसे कोरोना वायरस है, ठीक है, कोई, कोई बच्चा कह रहा है इस कोरोना वायरस में घर से बाहर निकलना चाहिए, एक कह रहा है नहीं निकलना चाहिए। तो अब दो, दो बालक अपनी अपनी बात रख रहे हैं। एक बोला अगर घर से बाहर नहीं निकलेंगे तो वहाँ खाना पीना कैसे चलेगा, ठीक है, मैं मेरे मम्मी पापा मुझे, मेरे पापा कमाएंगे नहीं तो मैं खाऊंगा कैसा। एक बोला घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, दूसरा कह रहा, तो दोनों की बातें सुननी चाहिए, दोनों को बहस करने का मौका देना चाहिए ताकि दोनों बच्चे, बच्चे के अंदर जो बातें हैं वो बाहर निकल के आनी चाहिए, बच्चा क्या सोचता है वो चीज़ बाहर आनी चाहिए। बच्चों को वनों के बारे में अपने अनुभव और कल्पना का उपयोग करने के लिए प्रोत्साहित करें। अब बच्चे हैं क्या जंगल, जंगल हो गया, जो अगर मान लो कि कोई बच्चा अगर जंगल गया था या फिर कोई दुधवा राष्ट्रीय नेशनल पार्क या दुधवा नेशनल पार्क या फिर गाना पक्षी विहार या कहीं भी गया था, तो वो जब वहाँ से घूम के आया तो अपने क्लास में चर्चा करे कि वहाँ पे कैसा क्या था, जिससे सभी बच्चे, सभी बच्चे समझ सक-, सम-, समझ पाए वन-, वनों की विशेषता के बारे में। बच्चों की कुछ समस-, समस्याओं को सुनते हुए एक शिक्षक को संवेदनशील होना चाहिए। अगर बच्चा कोई अपनी सम-, समस्या बता रहा है टीचर को, तो टीचर उसकी जो प्रॉब्लम है संवेदनशील ले, ये नहीं उसकी बात को नकार दे, नकारना नहीं चाहिए। बच्चे की प्रॉब्लम को टीचर को समझना है, एनसीएफ ने कहा है। उन्हें परिवार के चर्चा, उन्हें परिवारों की चर्चा के लिए एक व्यवस्था की जा सकती है जो हमेशा आगे बढ़ती है, चर्चा आयोजित की जा सकती है। अगर कोई बात है तो एक मिनट, अगर कोई बात है तो क्या है, मतलब बात, जो बात है उन्हें परिवार के बच्चों के लिए एक व्यवस्था की जा सकती है जो हमेशा आगे बढ़ती है, चर्चा आयोजित की जा सकती है। मतलब कोई अगर बात हुई है परिवार से संबंधित तो क्या है, बच्चों, बच्चे उस पर चर्चा करें क्लास में कि ऐसी ऐसी बात है, ठीक है, और बच्चे अपने अलग-अलग तर्क उस पर दे सकते हैं, ठीक। प्लीज़ जो लोग जो लोग मेरे चैनल पर नया है प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। ये तो मैं अभी डिस्कस कर सकता हूँ। EVS की छः थीम होती हैं, family, friend, food, water, shelter, travel and things we make and do. ये आप जानते हो फैमिली और फ्रेंड्स के अंदर कितनी आती हैं, चार आती हैं, जिसमें relationship, work and play, animal और प्लांट आती है, और फूड के अंदर tasting, digesting, cooking, preserving and farmer hanger आती है। दिए गए पाठ्यक्रम के बारे में अधिक। पुस्तक की भूमिका क्या है? पुस्तक की भूमिका क्या होती है क्लासरूम में या फिर पाठ्य पाठ्यक्रम के पाठ्यक्रम में, ठीक है, मतलब क्लास में जो क्लास है उसमें किताब की भूमिका, स्कूल में किताब की भूमिका क्या है, उसके संदर्भ में बात करते हैं। एनसीईआरटी, एनसीईआरटी द्वारा प्रत्येक विषय की गहरी और अंतर संबंधी समझ विकसित करने का प्रयास किया गया है। प्रत्येक विषय बच्चे के लिए उपयुक्त भाषा में महत्वपूर्ण प्रश्नों में महत्वपूर्ण प्रश्नों से शुरू होते हैं। कहने मतलब यह है कि जो किताबें ऐसी बनाई गई हैं प्राइमरी लेवल की, तो बच्चे क्या है ज़्यादा उसको पढ़े ना, सिर्फ चित्रकारी से देख के ही वो समझ जाए कि ये किताब के अंदर अंदर जो स्टोरी है वो क्या कहना चाहती है। मतलब कुल मिला के किताबें ऐसी बनाई गई है बच्चे के लिए बहुत फ्रेंडली हो, बहुत ही उनको एक मतलब बच्चे फ्रेंडली हो, किताबों से नहीं, किताबें फ्रेंडली हो, वो बच्चे फ्रेंडली हो किताबों से। बच्चे किताबों को देख के समझ सकें ये किस विषय में बात कर रही है, ठीक है। लिंग, वर्ग, संस्कृति, धर्म, भाषा, भौगोलिक स्थिति आदि के अंतर से निपटने के लिए के लिए भी एक आवश्यक आवश्यकता होनी चाहिए। जैसे लिंग हो गया, मेल या फीमेल, वर्ग हो गए, कैटेगरी हो गई, संस्कृत मतलब कौन सी पृष्ठभूमि से आते हो, धर्म तो जानते हो, भाषा भी जानते हो, उसके उसके अंतर जो अंतर जो बीच में जो लोग जो अंतर करने लगते हैं, लिंग के बीच में अंतर करने लगते हैं, धर्म के बीच में, भाषा के बीच में जो अंतर करने अंतर करने लगते हैं, नहीं भैया तुम लड़की हो तुम हमारे साथ नहीं बैठोगी, भैया तुम तुम छोटी कास्ट से हो तो हम तुम्हारे साथ नहीं बैठेंगे, तुम इस धर्म के हो, तुम ये भाषा बोलते हो, तो ये ये भेदभाव जो है उसको भी कम करना चाहिए, ठीक है। उस संदर्भ में टीचर को बच्चे से बात करनी चाहिए। पाठ्यक्रम का मूल्यांकन एक सतत प्रक्रिया होनी चाहिए और बच्चों को मूल्यांकन मूल्यांकन किया जाना चाहिए, क्योंकि वह समूह में देखता है, पूछता है, आकर्षित करता है, चर्चा करता है। आपने देखा होगा उसमें साइकोलॉजी में वो बोलते हैं नहीं है C C A continuation comprehensive evaluation, उसको बोलते हैं सतत और व्यापक। सतत और व्यापक मतलब क्या होता है, जैसे कि मान लो कि जब बच्चा कोई चीज़ सीख रहा है, उसी बीच में टीचर बता रहा नहीं ये गलती है, फीडबैक दे रहा है, और वो सतत और व्यापक, व्यापक क्या होगा, जब पूरी चीज़ सीख लिया तब रिजल्ट दे रहे हो, ठीक है। तो उसमें क्या क्या होना चाहिए कि बच्चों को सतत और व्यापक मूल्यांकन करना चाहिए। एन सी एफ क्या कहता है उसको जानते हैं। एन सी एफ 2005 अनुसार करता है। एन सी एफ 2005 के अनुसार एक कि स्कूल में बच्चों का जीवन स्कूल के बाहर उनके जीवन से जोड़ना चाहिए। अब बच्चे जब स्कूल में पढ़ने आते हैं तो ऐसा ही नहीं वो किताबी कीड़ा बन के रह जाए, नहीं, वो जो पढ़ाई कर रहे हैं उनके बाहर की जीवन से भी जोड़ के उनको पढ़ाना चाहिए ताकि बच्चों को पढ़ने में मजा आए। एक स्कूल घर और समुदाय के बीच की खाई को कम करें। जो स्कूल घर और समुदाय है उसके बीच में जो अंतर आता है उसको कम करना होता है। जैसे क्या होता है कि बच्चा घर से घर से स्कूल नहीं जाना चाहिए, तो स्कूल को ऐसा बनाना चाहिए ताकि बच्चे को स्कूल आने में कोई मतलब दिक्कत ना हो, उसको अच्छा लगे स्कूल जाने में, ठीक है, मतलब हर्डल या कोई दिक्कत ना पड़े। या किताब या रट्टा सीखने का असर है। अगर कोई कभी भी टीचर बच्चे को ये नहीं कहे, बच्चे को नहीं कह, नहीं कहेगा कि आप ये रट के लाओ, रटने के लिए कभी भी नहीं कहोगे बच्चे को, ज़बरदस्ती कभी आप नहीं कहोगे कि बच्चा आप रट के लाओ, बच्चा समझ के लाएगा, वो सबसे अच्छी चीज़ रहेगी। पाठ्यक्रम इस आधार पर विकसित हुआ हो कि हतोत्साहित करने वाले रट्टे सीखने का विचार पर लागू करने का प्रयास किया जाए। पाठ्यक्रम ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए जिसमें कहे कि आप बच्चे से कहे कि आप रट्टाफिकेशन मार लाओ या मेमोराइज कर लाओ, ऐसा कुछ नहीं। ऐसा होना चाहिए बच्चे करके सीखें और देख के सीखें, ठीक है। यह राष्ट्रीय शिक्षा नीति एन पी ई 1986 में उल्लिखित शिक्षा के बल केंद्रित प्रणाली को प्राप्त करने में हमारी सहायता करता है, ठीक है।
एकीकृत शिक्षा मतलब इंक्लूसिव क्लासरूम। बच्चे अपने आसपास बच्चे अपने आसपास के वातावरण को समग्र रूप से देखता है और किसी भी विषय को विज्ञान और सामाजिक विज्ञान में शामिल नहीं करता। मतलब कहने मतलब क्या है, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान में शामिल नहीं करता है, लेकिन ये दोनों चीज़ उसके अंदर आ जाती है, लेकिन बच्चे को पता नहीं चलता है ना कि वो छोटा होता है। विज्ञान और सामाजिक विज्ञान तो हम जब बड़े होते हैं तब समझ पाते हैं भैया ये विज्ञान है, सामाजिक विज्ञान है, लेकिन जब वो देख रहा होता है समग्र रूप से देख रहा होता है, वो सब चीज़ उसके अंदर होती है, लेकिन बच्चा नहीं जानता ये चीज़ होती है। इसलिए कक्षा तीन और कक्षा कक्षा तीन और कक्षा पाँच में ईवीएस विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण पर्यावरण शिक्षण की अवधारणा और मुद्दे को एकीकृत किया गया हुआ, ठीक है। यह विषय कक्षा एक और दो में नहीं है, लेकिन इसे इससे जुड़े मुद्दे और आधान भाषा और गणित में, गणित का हिस्सा, जैसे अभी देखा नहीं था, अभी ऊपर हमने देखा था कि बच्चे अगर कुछ लाता है, कोई पेन लाता है कितने परसेंट, तो हमने भला गणित को इंक्लूड नहीं किया था उस समय, लेकिन कहने मतलब यह गणित का कोई सब्जेक्ट नहीं होता, लेकिन ऐसे खेल खेले में बच्चों को सिखाया जाता है। ईवीएस की पाठ्य पुस्तक में परिभाषाओं और जानकारियों के लिए कोई जगह नहीं। ईवीएस की जो किताबें हैं, कहने मतलब उसमें कोई परिभाषा नहीं होनी चाहिए, डेफिनेशन और जानकारी की कोई जगह नहीं होनी चाहिए, जगह नहीं है। यहाँ तक कि किताब में इस्तेमाल की जाने वाली भाषा अनौपचारिक, जो उसमें किताब में जो भाषा लिखी होती है औपचारिक नहीं होती, अनौपचारिक। अनौपचारिक मतलब बच्चों, बच्चे के फ्रेंडली, ताकि अगर सीधी लाइन मतलब ऐसे लिखी होगी कोई संस्कृत या मतलब सीधी लाइन लिखा होगा, तो जैसे हम लोग बड़े हैं तो हम लोगों को तो अब औपचारिक चाहिए, लेकिन अनौपचारिक चाहिए नहीं, औपचारिक चाहिए, लेकिन बच्चों को अनौपचारिक चाहिए, जो बच्चे जैसे समझ सके। अबे यार तुम कहाँ जा रहे थे, तुम आप क्या कर रहे थे, नहीं मैं वहाँ नहीं जाऊँगा, पौधे लगाने मेरे काम है, और ऐसी फ़ोटो बनाओ, तो बच्चे क्या होंगे, अट्रैक्ट होंगे, लेकिन बच्चे द्वारा बोली जाने वाली हो, और जो बच्चे बोलते हैं उसी संबंधित वो भाषा उसमें लिखी हो। पाठ्य पुस्तक ज्ञान का एकमात्र स्रोत नहीं, कहने मतलब जो किताबें सिर्फ ज्ञान का एकमात्र स्रोत नहीं है, लेकिन बच्चों को सभी स्रोत जैसे जैसे कि लोग उनके पर्यावरण, समाचार पत्र आदि के माध्यम से ज्ञान का निर्माण करने के लिए समर्थ करता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ किताबें ही उनकी स्रोत नहीं, बच्चे पर्यावरण से सीखते हैं, अपने समाचार पत्र से सीखते हैं, अपने आसपास के समूह से सीखते हैं, ये कहा गया है इसमें, ठीक है। Lesser the burden, lesser the burden मतलब कम बोझ, मतलब बच्चे बस्ता लेके जाते हैं उसको कम करना है, बेचारे इतना हैवी हैवी बस्ता पीछे लेके जाते हैं, उसको कम करने के लिए बात की गई। शिक्षण के लिए वास्तव वास्तव में दिन सम, समृद्ध करने के लिए दैनिक समय सारणी में लचीलापन होना चाहिए। जो बच्चे स्कूल जाते हैं टाइम टेबल बनता है, टाइम टेबल क्या होता है, फ्लेक्स, वो क्या बोलते हैं, रिजिड नहीं होना चाहिए, मतलब निर्धारित फ्लेक्सिबल लचीला होना चाहिए, जब चाहे उस अकॉर्डिंग उसको चेंज कर सकते हैं। और बच्चों को भी आराम रहे, कम किताबें और मतलब किताबों को इंपॉर्टेंट नहीं दिया गया, देखा जाए और इंपॉर्टेंस दिया कि बच्चे देख के और अपने वातावरण से सीखे तो सबसे अच्छा है। शिक्षण और मूल्यांकन के तरीके वर्त, वर्तमान पाठ्य पुस्तक की प्रभावित की भी निर्धारित करते हैं। स्कूल में स्कूल के अनुभव अच्छे, अब क्या है मतलब जो क्या है बच्चे जो अनुभव स्कूल में लेके आते हैं अपने घर से, उस पर आधारित होना चाहिए सब कुछ।
उच्च प्राथमिक, उच्च प्राथमिकता और स्थान दिया जाना चाहिए और चिंतन, सोच, छोटे समूह में चर्चा और अनुभव पर हाथ हाथ की आवश्यकता वाली गतिविधियों के लिए अवसर प्रदान करें। अब कोई चिंतन वाली बात है तो भी बच्चों को बताएँ कि हाँ इस कोई ऐसी कोई ऐसी कोई घटना घटी है तो अगर कोई घटना घटी है, जैसे मान लो कि कोई है उसकी वो कोई है एग्जांपल दे रहे हैं, कोई व्यक्ति है वो, और हाइंस की कहानी ले लो यहाँ पे, किसकी, हाइंस कोहलबर्ग की। अब जो हाइंस नहीं था उसकी बीवी बीमार थी, ठीक है। अब हाइंस को चोरी करना चाहिए या फिर अपनी बीवी बीवी को बचाना चाहिए। अब उसके पास पैसे है नहीं तो मेडिकल शॉप से जाकर चोरी करेगा या बीवी बचाएगा। तो ऐसी बात पे चिंतन करना चाहिए कि हाँ कि वो जो जो, जो हाइंस था उसको बचाना चाहिए था या चोरी करना चाहिए था। छोटे समूह में चर्चा, एक छोटा समूह बना के चर्चा बातचीत करना और बच्चे अपने अनुभव को भी शेयर करें और गतिविधियाँ जो मतलब गतिविधियों का करने का भी अवसर दें। ईवीएस की पाठ्य पुस्तक बाल केंद्रित है, मतलब सेंटर, चाइल्ड सेंटर है ईवीएस की किताबें, ना कि टीचर सेंटर है, ताकि बच्चों को पता लगने के लिए बहुत अधिक जगह मिल सके और वे रटते रटते हुए सीखने के लिए मजबूर ना हो सके। मतलब कहने मतलब किताबें जो हैं वो चाइल्ड सेंटर होनी चाहिए, बच्चे के आधार पर होनी चाहिए, ताकि बच्चों को कोई भी चीज़ रटनी ना पड़े। स्कूल अधिकारियों की भूमिका है। स्कूल के प्रधानाचार्य और शिक्षक बच्चों को स्वयं सीखने पर विचार करने के लिए कल्पनाशील गतिविधियाँ और सवालों को आगे बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित करने का प्रयास करें। अब प्रधानाचार्य जो शिक्षक है बच्चों की जो गतिविधियाँ हैं उसको आगे बढ़ाएं, उनको प्रोत्साहित करें और जो उनके कल्पनाशील उस गतिविधियों को भी मतलब रिस्पेक्ट दें और बच्चों को कहें हाँ ठीक है तुम जो कर रहे हो, लेकिन जहाँ पे बच्चा ज़्यादा गलत करा वहाँ पे अध्यापक और टीचर समझा सकता है बच्चा ये ऐसे नहीं, पर उसको डांटेगा नहीं, बेटा ऐसे नहीं ऐसे हो सकता है, वो उसको संभाल सकता है, ठीक है। बच्चों को उनके वयस्क द्वारा उन्हीं उन्हें दी गई जानकारी के साथ उल, उलझ कर ज्ञान उत्पन्न होता है। जैसे मान लो कि मैं हूँ, मैं अगर मेरा कोई छोटा भाई है, ठीक है, तो क्या है वो आता है पूछता है भाई मामा, जैसे मान लो कि मेरा भांजा है वो आता है मामा एक खिलौना है ये टूट गया, अब मैं क्या करूँ, तो मैं उसको बताऊँगा बेटा इसका टूट गया, तो पूछेगा भाई इसकी एक सब क्या है, तो मैं बताऊँगा उसके पार्ट्स में ये इसकी लाइट जलती है, इसका पंखा है, ये इसके चरखी है और इसके पंख है, तो उसके बारे में समझेंगे। तो बच्चा जब हमसे बात करेगा, हमसे उलझेगा, तभी तो नई नई चीज़ समझ पाएगा। तो यही चीज़ बात इसमें बोली गई। निर्धारित पुस्तक को परीक्षा का एकमात्र आधार नहीं है, मतलब कहने मतलब जो पुस्तक है उसे परीक्षा का एकमात्र आधार नहीं है मानना चाहिए, क्योंकि क्योंकि यही कारण है कि सीखने के अन्य साधनों और साइट का अनदेखा किया जाता है। मतलब निर्धारित पुस्तक को परीक्षा का एकमात्र आधार नहीं माना जाना चाहिए, खाली किताब में जो लिखा है उसका ही आधार नहीं, मतलब परीक्षा संबंधित उसको आधार नहीं मानना चाहिए, क्योंकि यही कारण है कि सीखने के अन्य साधन और साइट को भी अनदेखा किया जाता है। कभी कभी क्या होता है कि हम बोल देते हैं कि भैया जो किताब में लिखा है वही याद करके लाना, इस इसके चलते क्या होता है कि बच्चा और चीज़ नहीं समझ पाता, वही रटता रहता है। तो कहने मतलब रट्टाफिकेशन बिल्कुल किनारे रखना है, बच्चों को पर्यावरण से जोड़ के सब कुछ पढ़ाना है, ठीक है। तो यही एन सी एफ था। धन्यवाद दोस्तों।
दोस्तों, जिन लोगों को मेरा डिस्कशन या मेरा अच्छा लगा प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। इस वीडियो का पीडीएफ मैं आपको वीडियो के एंड में दे दूंगा। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.